नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल Know Your Stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं burnpur cement के बारे में, क्योंकि burnpur cement ने अपने सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट को अभी-अभी प्रेजेंट किया है। तो चलिए देखते हैं कि इसका रिजल्ट किस तरह का आया है। फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे इस कंपनी के जो डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन लाख में प्रेजेंट हो रहे हैं, लेकिन इसे हम करोड़ में कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे तो आप इसे इन करोड़ में ही कंसीडर करेंगे। तो फ्रेंड, इस कंपनी का जो टोटल इनकम इस बार हुआ है वो तैंतीस करोड़ तीन लाख अट्ठाईस हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था इकतीस करोड़ अड़तीस लाख चार हज़ार का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी को टोटल इनकम हुआ था वो तैंतीस करोड़ सतहत्तर लाख चौवन हज़ार का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका इनकम डिक्रीज़ किया है, और अगर आप कंपेरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो भी इनका जो टोटल इनकम है उसमें गिरावट दर्ज हुई है। इसके अलावा अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में इसने जो टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया है वो तिरपन करोड़ बारह लाख चौबीस हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में उनचास करोड़ चौदह लाख अंठानवे हज़ार का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इक्यावन करोड़ सतासी लाख छत्तीस हज़ार का। तो फ्रेंड, इनका जो एक्सपेंस है यहाँ पे देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंक्रीज किया है, लेकिन इसके अच्छे परिणाम नहीं देखने को मिले हैं, क्योंकि इनका जो इनकम है वो इनके खर्च के सामने बहुत ही कम प्रेजेंट किया गया है और इनका इनकम बहुत ही कम यहाँ पे शो हो रहा है, और इसी का परिणाम है कि ये कंपनी लॉस में निरंतर जा रही है। तो चलिए देखते हैं कि इस बार भी कंपनी को कितना लॉस देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल लॉस पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो बीस करोड़ पच्चीस लाख सोलह हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में सत्रह करोड़ बिरानवे लाख बारह हज़ार का, जबकि पिछले सितंबर क्वार्टर में अट्ठारह करोड़ उनचालीस लाख छियालीस हज़ार का। तो फ्रेंड, इनका जो लॉस है वो निरंतर क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपेरिजन करेंगे तो इनका लॉस यहाँ पे बढ़ते हुए जा रहा है, और अगर आप ईयर ऑन ईयर भी कंपेरिजन करेंगे तो इनका लॉस निरंतर बढ़ रहा है, और इसके परिणाम इसके अर्निंग पर शेयर पे भी देखने को मिल रहे हैं, और इनका अर्निंग पर शेयर माइनस दो रुपया पैंतीस पैसे का इस बार का है, जबकि पिछले क्वार्टर में माइनस दो रुपया आठ पैसे का था, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में माइनस दो रुपया चौदह पैसे का है। तो फ्रेंड, इनका जो अर्निंग पर शेयर है वो भी निरंतर डिक्रीज करते हुए जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।